Good morning all of you. तो बच्चों, हम आज पाठ पढ़ेंगे सूरज टघलत हे। सूरज टघलत हे, जिसके कवि हैं, छत्तीसगढ़ी कविता है यह, जिसके कवि हैं पवन दीवान जी। ठीक है, संत पवन दीवान जी इसके कवि हैं। पवन दीवान जी छत्तीसगढ़ी भाषा में लिखते हैं और लिखते हुए कहते हैं, इस कविता के माध्यम से भीषण गर्मी को चित्रित किया गया है। ठीक है, गर्मी, ग्रीष्म ऋतु को, ग्रीष्म ऋतु के जो भीषण गर्मी है उसे चित्रित किया गया है। चित्रित करते हुए कहते हैं, टघलत हे सुरुज, झरत हे धरती ऊपर, झपकत गिरे पस, ढपकत गिरे पसीना, माथा छिपिर छापर। कवि कहते हैं कि इस कविता, इस कविता में ग्रीष्म ऋतु की जो प्रचंड गर्मी है उसका वर्णन किया गया है। वर्णन करते हुए पवन दीवान जी कहते हैं कि धीरे धीरे सूरज की गर्मी बढ़ती जा रही है, धीरे धीरे सूरज की गर्मी बढ़ती जा रही है और ग्रीष्म ऋतु का सूरज तेज किरणें, सूरज की जो तेज किरणें धरती पर डाल रहा है, सूरज की तेज किरणें जो धरती पर डाल रहा है, जिससे धरती तपने लगी है, जिससे धरती जो है तपने लगी है और तपिश से लोगों का पसीना गिरने लगा है, लोगों का पसीना जो है गिरने लगा है। उनके माथे पर पसीने की बूंदें छलक आई है। माथ छिपिर छापर कहा गया है, माथे पर पसीने की बूंदें छलक आई है। तीव्र गर्मी के कारण सभी का बुरा हाल है। और आगे बात कहते हैं, झांझ चलत हे चारों कोती, तिपगे कान झमागे चेथी, सुलग हे आँखी मा आगी, पाँव परत हे एती तेती। भरे पलपला जरे भोमरा, फोरा परगे गोड़ मा, फिंगेसर ले रेंगत रेंगत पानी मिलिस पोड़ मा। नदिया पातर पातर होगे, तरिया रोज अटावत हे, खंड मा रुखवा खड़े उमर के, टंगिया ताल कटावत हे। यहाँ पर कवि यह बात कहते हैं, पवन दीवान जी, सूर्य की, सूर्य तप का वर्णन करते हुए या फिर भीषण गर्मी का वर्णन करते हुए कहते हैं कि सूर्य की गर्मी का प्रभाव जो है चारों ओर स्पष्ट दिखाई दे रहा है। झांझ चलत है चारों कोती, ग्रीष्म ऋतु में आप जानते हैं चारों तरफ गर्मी हवा चलता है तेज धूप के कारण, ठीक है, वो आ, हवा में भी शीतलता नहीं बल्कि भीषणता दिखाई देता है, ग्रीष्म ताप दिखाई देता है या एहसास होता है। ठीक है, तो उसी बात को कहा गया है, सूर्य की गर्मी का प्रभाव चारों ओर स्पष्ट दिखाई दे रहा है। आँखों में गर्मी के कारण जलन होने लगी है। ठीक है, गर्मी के कारण आँखों में जलन होने लगी है, जिसके कारण पाँव भी इधर उधर गिरने लगे हैं। आप जानते हैं जब गर्मी के दिनों में हम खाली पैर चलते हैं तो वह जलने लगता है और जलने लगता है तो हम पैर कहीं के कहीं रखने लगते हैं। और आगे बात कहा गया, पानी अब छोटे छोटे पोखर और डबरे तक ही सीमित रह गया है। ठीक है, नदी तालाब और झरनों में पानी कम हो गया है। सूर्य की गर्मी से पत्ते सूख गए हैं, पानी के स्रोत भी सूखने लगा है। अर्थात आप यह कह सकते हो कि अब वो आ, पानी के जो स्रोत हैं, पानी नदी तालाब भी अब धीरे धीरे सूखने लगे हैं। ठीक है, और आगे बात कहा गया, फिंगेसर ले रेंगत रेंगत पानी मिलिस पोड़मा, अर्थात फिंगेसर से चलते चलते जब हम गए, पैदल चलते रहे तो पीने की भी पानी हमें नहीं मिला रास्ते में। वह पानी कहाँ मिला? पोड़मा। पोड़ एक गांव का नाम है, तो वहाँ मिला, ये बात कहते हैं। और आगे बात कहा गया, नदी तालाब, नदी नदिया पातर पातर हो गए, तरिया रोज अटावत है, खंड में रुखबा खड़े उमर के, टंगिया ताल कटावत है। अर्थात ये बात कहा गया कि अब पानी जो है, अब पानी जो है कहीं कहीं पर ही मिलते हैं ग्रीष्म के कारण, क्योंकि सब नदी तालाब सूख गए हैं। और यह भी बात कहा जाता है कि खड़ खंड में रुखवा खड़े उमर के, टंगिया ताल कटावत है। और अब स्थिति ऐसा है कि भीषण गर्मी के कारण जो रुख पेड़ जो खड़े हुए थे वह भी अब सूख गए हैं और सूखने के कारण अब उस पेड़ का उम्र हो गया हो ऐसा लगता है, जिसके कारण से अब वो पेड़ भी कटाने लगे हैं। काहे से? टंगिया से। अर्थात लोग उन पेड़ों को सूख गया है ऐसा कहकर सूखने के कारण उन पेड़ों को काटा जा रहा है। ठीक है, तो बच्चों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।